हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Tecno Spark Go 2024 Android mobile phone में आप अपने mobile फ़ोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन स्लो चार्ज होता है ना, तो आपको करना है क्या इसके सॉल्यूशन के लिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा, ये वाला। इस पेज में आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, कभी भी आप अपने फोन को चार्ज करते हैं तो मोबाइल फोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने फोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे फोन का चार्जर यूज कर लेते हैं, इससे हमारा फोन जो है स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे फोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इस कारण मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है। इस बात का ध्यान रखना है। एक बात और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो फोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फोन को इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है ना। इससे भी मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक काम और करना है। देखिए आपके मोबाइल ये जो चार्जर का जो वायर होता है ना पीछे वाला, इसे आपको एक बार चेंज करके देख लेना है। होता क्या है कि ये वायर जो है बाहर से देखने में ठीक ठाक लगता है, लेकिन इसके अंदर की साइड से कभी कभार फॉल्ट आ जाता है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है। तो आपको एक बार ये वायर भी चेंज करके देख लेनी है, जिससे आपके स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो इस कारण हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। इस छोटे से पेज में कंटिन्यू पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है, जहां पर आप अपने चार्जर का प्लग कनेक्ट करते हैं ना अपने फोन के साथ, तो मोबाइल फोन का चार्जिंग पोर्ट आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है, ठीक है। तो आपको जो है हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो चार्जिंग पोर्ट के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, मोबाइल फोन का चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल ही खराब हो सकता है, इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। अगला प्रोसेस ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन को सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको फोन को रीसेट करना है, ठीक है। मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है।
ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका फोन स्लो चार्ज हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताया है ना वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताया है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है।